Welcome to online और Offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए जॉब की अपडेट लेकर आया हूँ, ये यूपीपीसीएल रिक्रूटमेंट है, यानी उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड। लेकिन ये जो जॉब है पहले भी निकल चुकी है, तो ये जो जॉब है ये ऑल इंडिया लेवल की है। भारत के आप किसी भी स्टेट से इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा आपको। तो अभी मैंने बस आपके सामने नोटिफिकेशन रखा है, मैंने क्यों नोटिफिकेशन रखा है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पर पोस्ट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर तो technician grade two, assistant accountant और अकाउंटेंट की पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। दोस्तों अभी इसका फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, इसका फॉर्म जो है 21 फरवरी यानी कल से स्टार्ट होगा और अभी इन्होंने लास्ट डेट नहीं बताई है कि कब इसकी लास्ट डेट खत्म होगी। इसका जो ऐड है न्यूज़पेपर में आया था, इसलिए मैं इसकी अपडेट आपको यहाँ पर दे रहा हूँ ताकि आप अवेयर हो जाइए, आपको पता चल जाए कि इस डिपार्टमेंट में भी जॉब निकल रही है और कल से आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि इसकी जो है कंप्लीट डिटेल आपके साथ शेयर कर सकूं। पहले जो अभी डिटेल्स अवेलेबल है ये आपको बता देता हूँ। तो जनरल और ओबीसी के लिए यहाँ पे नौ सौ रुपये तक इन्होंने फ़ीस रखी है और एससी, एसटी और फिजिकली हैंडीकैप के लिए यहाँ पे सात सौ रुपये फ़ीस रखी है। तो फीस जो है आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग से पे कर सकते हैं और चालान के द्वारा भी पे कर सकते हैं। जॉब की जो लोकेशन है वो आपकी उत्तर प्रदेश रहेगी, किसी भी स्टेट से आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो 1 जुलाई 2018 को आपकी एज 21 से 40 साल होने चाहिए। पोस्ट ने मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, तो यहाँ पर मैं वैकेंसी डिटेल्स कितनी कितनी पोस्ट है ये आपको बता दूं। तो टोटल पोस्ट जो है 2842 पोस्ट है, जिसमें टेक्नीशियन ग्रेड टू की यूपीपीसीएल में 2115 पोस्ट है, जिसमें जनरल के लिए एक, एक हज़ार अट्ठावन, ओबीसी के लिए पाँच सौ इकहत्तर, एससी के लिए चार सौ चवालीस और एसटी के लिए बयालीस पोस्ट है। टेक्नीशियन ग्रेड टू की बात करें तो आपकी जो है छः सौ चौंसठ पोस्ट है, जिसमें आपकी यहाँ पर तीन सौ छत्तीस, ओबीसी के लिए एक सौ चौहत्तर, एस एससी के लिए एक सौ इकतालीस और एसटी के लिए तेरह पोस्ट है। अकाउंटेंट की यहाँ पर बयालीस पोस्ट है, जिसमें जनरल के लिए बारह, ओबीसी के लिए छः, एससी के लिए बाईस और एसटी के लिए टू। असिस्टेंट अकाउंटेंट की बात करें तो यहाँ पर जो इक्कीस पोस्ट है वो बैकलॉग वैकेंसीज है असिस्टेंट अकाउंटेंट की। तो वो बैकलॉग है यानी पुरानी जो पड़ी हुई वैकेंसीज है वो यहाँ पर इन्होंने दोबारा अपलोड कर दी है, तो वो वैकेंसीज जो है यहाँ पर दोबारा से चालू हो गई है। सैलरी की बात करें तो पाँच हज़ार दो सौ रुपये से बीस हज़ार दो सौ रुपये तक आपकी सैलरी रहेगी, जो आपको छब्बीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से पे की जाएगी। अब मैं क्वालिफिकेशन की बात करूं तो इन्होंने ढंग से अभी मेंशन नहीं किया है कि क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि इसका जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया होगा, दसवीं पास होना चाहिए आपको with mathematics and science from a recognise board, और साथ में आपका इलेक्ट्रिकल ट्रेड का सर्टिफिकेट होना चाहिए, और साथ में आपका डोएक से, डोएक आपको पता ही होगा, एक जो है डिपार्टमेंट होता है जो आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है कंप्यूटर से रिलेटेड, तो उसमें जो है आपका सर्टिफिकेट यहाँ पर होना चाहिए। उसके बाद जो है इसकी जो भी फुल डिटेल्स आएगी वो 21 फरवरी को ही आएगी, यानी कल आएगी। मैं कोशिश करूंगा कि इसकी जो फुल डिटेल है आपको 22 तारीख को इसकी फुल डिटेल पर वीडियो बना सकूं या 23 तारीख को एक वीडियो बना सकूं। कोशिश करूंगा कि फॉर्म फिल की भी वीडियो बना सकूं, तो फॉर्म फिल की वीडियो आपको मेरे दूसरे चैनल पर मिलेगी, तो दूसरे चैनल का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब अप्लाई कैसे करना है, इसका जो फॉर्म होगा वो ऑनलाइन ही अप्लाई होगा। मोड ऑफ सिलेक्शन यानी कैसे सिलेक्शन होगा, यहाँ पर आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, उसके बाद इसमें टाइपिंग भी होती है। तो वेट कीजिए कंप्लीट डिटेल्स के लिए, उसके लिए थोड़ा समय लगेगा। मैं 22 तारीख को इस पर कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा या 23 तारीख को कंप्लीट वीडियो इस पर आपको मिल जाएगी। मैंने अब बस आपको यही बताया है कि इसमें जो है वैकेंसीज निकल चुकी है, ताकि आप अवेयर हो सके, आपको पता चल सके कि यहाँ पर भी विद्युत सेवा आयोग में भी वैकेंसीज अवेलेबल है, तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। बस फ़ी थोड़ी ज़्यादा रखी है, तो वेट कीजिए, मैं इस पर जो है एक कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा। बस आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। और आप जो है जितने भी फॉर्म्स है, एक सजेशन देना चाहूँगा कि जितने भी फॉर्म्स आप फिल करते हैं एक बार उसे अच्छे से देख लीजिए, फिर जाके एंड में सबमिट का बटन दबाइए, तब जाके जो है आप फॉर्म को कंप्लीट कीजिए। और इस जॉब की जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको W W W dot U P P C L dot O R G पे मिल जाएगी, लेकिन वो भी 21 फरवरी को अपलोड होगी। तो आप चिंता न करें, इस पर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा ताकि जो मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे सकूं। बस आप थोड़ा वेट करें। Thank you so much दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।